हेलो गाइस दिस चार्ली विलकाम बैक टू मैं न्यूव वीडियो ये वीडियो को आप लास तक देखिए वीडियो को इसकीप मत करना वरना कुछ समझ नहीं आएगा तो बिना किसी बखवास के चलिए सुरू करते हैं बाई आजकल एक पबजी में जब आप लोग ओपन कर रहे हैं तो एक एरशो हो रहा है जो की जीओ के आप साइट से जाएंगे मतलब जीओ का आप नेट आन करेंगे तो उनको मतलब बेसिकली जीओ मैं बहुत अपने दोस्तों को भी पूछा तो बेसिकली जीओ में ही ниंदा प्रवल्म कर रहा है तो यह दिक्कत का सामना करना पठेक्ण है दोस्तों आप लोग को अगर आप las step open कर ने तो यह दिखार हो यह लोग दो से Plusłem आप 25 मेरे वीडियव parenthों और हो तो अगर अगर आब लोग GEO Connect से on कर रहे हैं तो ये और भी मतलब अगर आपका on भी हो जाएगा ठीक है तो आपका team mates का आपको sound नहीं देगा और आपका आपका team mates के पास नहीं जाएगा ठीक है तो इसके मेरे पास दो solution है जो मैंने search किया तो मतलब जो मैंने अपने दोस्तों से पूछा तो मतलब उन्होंने बताया और मैंने भी काम किया इसके उपर तो ये 100% work है ठीक है 100 क्या दोस्तों 100% work है मैं guarantee के साथ बोल रहा हूं दोस्तों मैं आज ही क्या हूं इसलिए मैं आज ही video बना रहा हूं तो पहला जो है वो मैं आपको दिखाता हूं पहला जो जिसके पास latest mobile है उनके लिए ये video है वो इन video को पूरा ध्यान से देखें आपको मतलब stepwise आपको मैं बस समझाया हूं इस video में तो आप लोग ये video को ध्यान से देखें तो वो जो PUBG mirror दिखाता है उसे हटाने के लिए हम सबसे पहले settings में जाएंगे settings में हमारे यहां पे other wireless connection नाम का एक option होगा उसे पे click करना है यहां सबसे नीचे scroll करने पे सबसे नीचे private DNS नाम का option होगा आप यहां से भी इसे देख सकते हैं यहां तो फिर settings के search option में दबा के आप वहां पे private DNS लिखके दून सकते हैं यहां पे आप private DNS में जाना है off का button होगा auto होगा और designated हो सकता है या फिर host हो सकता है designated मेरे पहले से लिखा हुआ है आपको option दे देगा आप जब दबाएंगे तो लिखने का यहां मैंने modify पर दबाया अंदर आपको यह लिख देना है बस DNS Google वो DNS आप लिखेंगे अपने आप capital में लिखा जाएगा DNS.google लिखना है और बस save कर देना है उसके बाद आपका पब्रीव चलने लगेगा same process अगर आप मैं यह वीडियो दिखा या आपको realme के device में same process आप realme के device में भी देख सकते हैं मैं आपको बता रहा हूँ सबसे पहले आपको main setting पर जाना है main setting में जाते हैं search setting आएगा वहाँ पर आपको search करना है private DNS private DNS यह आपको off में होगा ठीक है मेरा भी अभी off में मैं आपको off किया हूँ private DNS यहाँ पर search करते हूँ आएगा फिर आपको off पर रहेगा यह आपको यहाँ पर जाना है private DNS provider host name dns.google मैं यहाँ पर डाल के रखा हूँ आप यहाँ पर blank होगा आपको dns.google डालना है same process है जैसे मैंने पिछले वीडियों बता जाया है same process है आप यहाँ पर डालिए save कीजिए done back कीजिए cross कीजिए pubgm open कीजिए को इटेजन का बात नहीं है दोस्तों बीना घवडाना आपको घवडाना नहीं है दोस्तों यह मस सुचे मैं गलत वीडियों आपको कबलत वीडियों नहीं दूंगा आप इस वीडियो आप मतलब आप ट्राइ कीजिए एक बार यह 100% यह 200% वर्क है सही है दोस्तों आप एक बार ट्राइ कीजिए और और second step जो मेरे भाईवन्दू है यह उनके लिए है जिनके पास low end device है और जिनको setting पे private DNA सो नहीं कर रहा है सर्च setting पे जाने के बाद private DNA आप नहीं कर रहा है यह उनके लिए है तो उन्हें बस कुछ नहीं करना यह description में link दूंगा उस link पर खली कर रहा है धर पड़ी आप नहीं है यह प्लेश्ट में अविलेबले यह यह आप अपको क्लिक किजिए गा कुछ नहीं करना है आपको सब permission मांगेगा permission तो आप permission को allow क पीजीगा लॉक करने के बाद ऑप डिप JUL एया हो रहेगा गुट निंहीं करना अब आ यहां पर इस्टर्ठ करें एक बार स्टर्ट करने बाद आप एक बार अब एक बाद के इसको हता दिए जो करने किज सट्राइब को और आ Suk FX तरह जिसका पिंग आता था पहले ही वैसे पिंग आएगा आपको पिंग को लेकी स्पाइक शुचे का पिंग स्पाइक करेंगे इंस्ट्रॉल करने से ऐसा कुछ नहीं है कुछ नहीं, मैं आपको गलत वीडियो नहीं बढ़ाँगा मैं भी ये इस्तमाल किया हूँ, इसलिए मैं बोल रहा हूँ आप जाकर ट्राइ कीजिए नहीं होता है तो आप कमेंट कीजिए क्या आप दिक्कत आड़ी है मैं आपको बताऊंगा बस आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक से लें सब्सक्राइब कीजिएगा जैहिंद, बंदे मातरम